Hello everyone, welcome back. Previous class में हम डिस्कस कर रहे थे यूनिट वन जो कि है इंट्रोडक्शन, जहाँ पे हम लोगों ने देखा Economics का मीनिंग, Economics किसे कहते हैं। Economics में हम इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ के बारे में पढ़ते हैं। तो इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ क्या है? वो एक्टिविटीज़ जो कि स्कैर्स रिसोर्सेज या limited resources and unlimited wants को किस तरह से ह्यूमन जो है वो स्कैर्स रिसोर्सेज की मदद से अपने अनलिमिटेड वांट्स को सेटिस्फाई करते हैं। तो जितनी भी एक्टिविटीज़ हैं उनको हम इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ कहते हैं। और फिर हम लोगों ने डिस्कस किया था कि इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ कितने टाइप के हैं। तो मेन पांच टाइप आपको पता है, 11th में भी हमने पढ़ा है, production, consumption, distribution, exchange and investment. There are five, five types of economic activities, मतलब all those activities which are related to the, uh, satisfying unlimited wants with the scarce resources are five types. Okay. और फिर हमने देखा कि Economics की जो स्टडी है या इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ की जो स्टडी है उसको हम दो कैटेगरीज में डिवाइड कर सकते हैं। एक है आपका माइक्रो और अगला है मैक्रो। माइक्रो और मैक्रो ये जो दो वर्ड्स हैं या दो कैटेगरी है, इसको डिवाइड रैगनर फ्रिश नाम के इकोनॉमिस्ट ने किया था 1933 में। ये माइक्रो मैक्रो वर्ड्स जो हैं ये ग्रीक लैंग्वेज मिक्रोज एंड मैक्रोज से लिए गए शब्द हैं। मिक्रोज का मतलब होता है स्मॉल, मैक्रोज का मतलब होता है लार्ज। और फिर इन दोनों के बीच में क्या डिफरेंसेस हैं, हम लोगों ने इन पॉइंट्स के साथ प्रीवियस क्लास को फिनिश किया है। मैंने आपको एक ब्रीफ में एक्सप्लेन कर दिया कि प्रीवियस क्लास में हमने किन किन टॉपिक को कवर किया था। आज के क्लास में कंटिन्यू करेंगे और इसके आगे के टॉपिक से हम शुरुआत करेंगे। तो मीनिंग ऑफ Economics हम देख चुके हैं। Now come to the topic which is definitions of Economics. देखो, Economics के मीनिंग की बात करूँ तो बहुत सारे मीनिंग हो सकते हैं इसके। और अगर हम बात कर रहे हैं कि Economics का कोई प्रॉपर डेफिनेशन, कोई प्रॉपर परिभाषा तो क्या है, तो Economics की जो परिभाषा है वो कई तरह से अलग-अलग लोगों के द्वारा दी गई है। उन तमाम डेफिनेशंस को हम चार कैटेगरीज में डिवाइड करते हैं और चार मेन डेफिनेशन हम लोगों को देखने को मिलता है। ठीक है, Economics के डेफिनेशंस मेनली चार हैं। सबसे पहला जो डेफिनेशन है that is wealth oriented डेफिनेशन। सबसे पहली जो परिभाषा है वो है धन आधारित परिभाषा। धन को आधार बनाते हुए Economics को डिफाइन किया गया और कहा गया कि Economics एक ऐसा सब्जेक्ट है जहाँ पे हम बात करते हैं धन की, वेल्थ की, और इस डेफिनेशन को देने का जो क्रेडिट है, this definition is mainly given by Adam Smith. Adam Smith नाम के इकोनॉमिस्ट ने सबसे पहले Economics को वेल्थ पर बेस्ड करते हुए डिफाइन किया और इस डेफिनेशन को चूँकि पहली बार एडम स्मिथ ने दिया था, इसलिए इस डेफिनेशन को फेमस करते हुए एडम स्मिथ को फादर ऑफ Economics भी कहा जाने लगा, चूँकि पहली बार इन्होंने ही Economics को एक अलग विषय के रूप में, अलग सब्जेक्ट के रूप में परिभाषित करते हुए अपनी किताब, जिस किताब का नाम था, इन्होंने एक बुक पब्लिश किया था, बुक था इनका, और बुक का नाम था an inquiry into the nature and causes of wealth of nation. ये एक बुक थी जिस किताब में एडम स्मिथ ने Economics को पहली बार डिफाइन करते हुए उसे धन का विज्ञान बताया। एडम स्मिथ ने कहा कि भाई Economics जो है वो साइंस है, किस चीज़ का? वेल्थ का। और इस डेफिनेशन को इन्होंने अपनी किताब में पब्लिश किया, जो किताब, जो किताब पब्लिश हुई थी, पब्लिश्ड इन 1776 में। ये किताब एडम स्मिथ की 1776 में आई थी। ये किताब में एडम स्मिथ ने जो Economics को डिफाइन किया तो ये अपने आप में काफ़ी फेमस, काफ़ी बेहतर डेफिनेशन रहा और इस डेफिनेशन को, अ, बहुत सारे अलग-अलग क्लासिकल इकोनॉमिस्ट ने, अ, सपोर्ट किया, जैसे कि जे बी से, वॉकर, सीनियर, इस तरह के इकोनॉमिस्ट ने और भी इस डेफिनेशन को सपोर्ट करते हुए कहा। अलग-अलग इकोनॉमिस्ट थे जिन्होंने जे बी से, वॉकर, सीनियर, ये सब इकोनॉमिस्ट के नाम हैं, ठीक है, और ये सब आपके क्लासिकल इकोनॉमिस्ट का ग्रुप है। तो उस शुरुआती दौर में जितने भी इकोनॉमिस्ट के ग्रुप आए उनमें से ये कुछ लोग हुए एडम स्मिथ के साथ, ये लोग भी थे, और इन लोगों ने मिलकर Economics को वेल्थ ओरिएंटेड डेफिनेशन दिया और धन का विज्ञान बताया। ये डेफिनेशन में उन्होंने बताया कि कैसे व्यक्ति जो है वो इनकम अर्न करने से रिलेटेड वेल्थ को अर्न करता है, उसको डिस्ट्रीब्यूट करता है, और इस तरह से कैसे कोई भी व्यक्ति पैसे कमाकर अपने रोज़मर्रा के जीवन को व्यतीत करता है। इस तरह के तमाम बातों के साथ एडम स्मिथ का पहला डेफिनेशन चला। काफ़ी लंबे समय तक ये डेफिनेशन जो है ये फेमस हुआ, यूज़ किया गया। उसके बाद समय बीता। समय के बीतने के साथ साथ इकोनॉमिक्स की जो ये परिभाषा थी इसको कई सारे इकोनॉमिस्ट ने क्रिटिसाइज़ भी किया। मतलब बहुत सारे लोगों ने कहा कि नहीं, ये जो डेफिनेशन एडम स्मिथ ने दिया है ये गलत है, क्योंकि इकोनॉमिक्स सिर्फ धन का विज्ञान नहीं है, इसमें हम और भी बातों को करते हैं। तब जा कर के एक और डेफिनेशन जो है वो काफ़ी फेमस हुआ और वो डेफिनेशन था वेलफेयर ओरिएंटेड डेफिनेशन। और इस डेफिनेशन को देने का जो क्रेडिट है वो जाता है प्रोफेसर अल्फ्रेड मार्शल को। प्रोफेसर अल्फ्रेड मार्शल नाम के इकोनॉमिस्ट ने फिर जाकर के एक डेफिनेशन दिया जिसमें उन्होंने इकोनॉमिक्स को डिफाइन करते हुए कहा कि economics is not a science of wealth, बल्कि ये तो बताता है कि किस तरह से मानव अपने कल्याण को, ह्यूमन अपने वेलफेयर को किस तरह से बढ़ाता है। इकोनॉमिक्स का सब्जेक्ट मैटर ये बात को एक्सप्लेन करता है। उन्होंने कहा कि इकोनॉमिक्स में हम पढ़ते हैं कि कैसे एक ह्यूमन जो है वो अपने कल्याण को बढ़ा रहा है और किस तरह से वो इनकम अर्न करता है, अपने सेल्फ डेवलपमेंट, अपने सेल्फ वेलफेयर के लिए वो ये काम करता है। और इस डेफिनेशन को उन्होंने अपनी एक किताब में दिया जिस किताब का नाम था प्रिंसिपल ऑफ इकोनॉमिक्स। और ये किताब जो है ये पब्लिश हुई थी 1890 में, 1890 में। और ये किताब में जो अल्फ्रेड मार्शल ने डेफिनेशन दिया, इस डेफिनेशन को भी बहुत सारे लोगों ने सपोर्ट किया और कहा कि बिल्कुल इकोनॉमिक्स सिर्फ धन की बात नहीं करता है, बल्कि इकोनॉमिक्स में हम मानव के कल्याण की बातें करते हैं। और इस तरह से जब ये डेफिनेशन फेमस होता गया तो बहुत सारे अलग-अलग इकोनॉमिस्ट थे जिन्होंने इस डेफिनेशन को सपोर्ट किया। सपोर्ट करने वाले अलग-अलग इकोनॉमिस्ट में आते हैं कैनन, ये आपके इकोनॉमिस्ट के नाम हैं, पिगू, ETC. तो इस तरह से कई सारे इकोनॉमिस्ट आए और बाद में उन्होंने वेलफेयर ओरिएंटेड डेफिनेशन को सपोर्ट करते हुए कहा कि economics is a science of human welfare. फिर समय बीत चुका था। समय बदलने के साथ साथ लोगों ने कहा कि इस डेफिनेशन में भी कहीं ना कहीं कुछ कमी रह गई है, ये भी डेफिनेशन वेलफेयर ओरिएंटेड डेफिनेशन भी अपने आप में कंप्लीट नहीं है, तो हमें कोई नए डेफिनेशन की ज़रूरत थी। और फिर आपको तीसरे कैटेगरी का डेफिनेशन मिलता है जो कि है स्कैरसिटी ओरिएंटेड डेफिनेशन। फेमस जो परिभाषाएँ अर्थशास्त्र की है उनमें से ये तीसरी फेमस परिभाषा जो कि स्कैरसिटी ओरिएंटेड थी। और ये डेफिनेशन स्कैरसिटी बेस्ड डेफिनेशन देने का जो क्रेडिट है वो जाता है लियोनल रॉबिन्स को, आ एल रॉबिन्स को, जिसमें इन्होंने बोला कि अर्थशास्त्र ना ही धन की बात करता है, ना ही मानव के कल्याण की बातें करता है, बल्कि अर्थशास्त्र एक ऐसा विषय है जहाँ पर हम बात करते हैं प्रॉब्लम ऑफ चॉइस की। प्रॉब्लम ऑफ चॉइस की बातें इसलिए करते हैं, रॉबिन्स का कहना था कि इकोनॉमिक्स में हम प्रॉब्लम ऑफ चॉइस की बातें करते हैं, चुनने की समस्या। अब ये चुनने की समस्या है क्यों? क्योंकि मनुष्य जो है उसकी इच्छाएँ असीमित है, अनलिमिटेड वांट्स हैं ह्यूमन के, और इन अनलिमिटेड वांट्स को वो पूरा करना चाहता है रिसोर्सेज से, और वो रिसोर्सेज, वो संसाधन जो हैं वो सीमित हैं। तो जब आपके पास पैसे की कमी हो जाती है और उन कम पैसों से आपके पास इच्छाएँ बहुत है, आपको बड़ी सारी चीज़ों का इस्तेमाल करना है, तब आपको चुनना पड़ेगा, तब आपको चॉइस करना पड़ेगा कि कौन सा इम्पोर्टेंट नीड है हमारा, कौन सा वांट हम पहले पूरा करें, किसको हम बाद में पूरा करें। सो, ये जो डेफिनेशन रहा ये भी एक समय तक काफ़ी फेमस हुआ, काफ़ी इंपॉर्टेंट डेफिनेशंस ये माना गया, जिसमें लियोनल रॉबिन्स ने इकोनॉमिक्स को स्कैरसिटी पे बेस्ड डेफिनेशन के तौर पर परिभाषित किया। चूँकि ये डेफिनेशन भी फेमस था तो बाद में और भी लोग आए जिन्होंने इस डेफिनेशन के सपोर्ट में समर्थन किया, जैसे कि विक स्टीड नाम के इकोनॉमिस्ट थे, उन्होंने कहा कि हाँ ये डेफिनेशन काफ़ी इंपॉर्टेंट है और इकोनॉमिक्स वाकई में कमी की बातें करता है, स्कैरसिटी की बातें करता है, जिसकी वजह से चुनने की समस्या उत्पन्न होती है। एक लंबे समय तक ये डेफिनेशन भी चलने के बाद लोगों ने इस डेफिनेशन की भी, अ, कहीं ना कहीं क्रिटिसाइज, क्रिटिसिज्म जो है वो करा, तब जा कर के फोर्थ फेमस डेफिनेशन इकोनॉमिक्स का मिला, which is growth oriented definition.
और ये जो है growth oriented definition, this is the famous definition अब तक का जो भी Economics को परिभाषित किया गया। इस डेफिनेशन को देने का क्रेडिट जाता है पॉल सैमुअल्सन को, जिसमें पॉल सैमुअल्सन ने कहा कि अर्थशास्त्र एक ऐसा विषय है या Economics का जो सब्जेक्ट मैटर है वो ना ही सिर्फ वेल्थ है, ना ही सिर्फ ह्यूमन वेलफेयर है और ना ही सिर्फ और सिर्फ स्कैरसिटी है, बल्कि पॉल सैमुअल्सन के डेफिनेशन में उन्होंने एक्सप्लेन किया और कहा कि Economics में हम वेल्थ की बात करते हैं जिसकी मदद से ह्यूमन अपने वेलफेयर को बढ़ाता है और वेलफेयर को बढ़ाने के लिए वो प्रॉब्लम ऑफ चॉइस को फेस करता है और तब जा कर के व्यक्ति का ग्रोथ हो जाता है, जिससे कि पूरे के पूरे नेशन का डेवलपमेंट, पूरे के पूरे नेशन का ग्रोथ होता है। तो ये जो डेफिनेशन था growth oriented definition, this definition was given by Paul Samuelson, जिसमें उन्होंने प्रीवियस सारे के सारे डेफिनेशंस को, अ, इंक्लूड किया और इंक्लूड करते हुए उन्होंने अपना डेफिनेशन देते हुए उसको ग्रोथ बेस्ड डेफिनेशन जो है वो बताया। और इसकी वजह से चूँकि ग्रोथ ओरिएंटेड डेफिनेशन जो कि सैमुअल्सन ने दिया, इस डेफिनेशन में उन्होंने सारी बातें कर दी जो अब तक चली आ रही थी, लेकिन अलग-अलग तरीके से इन्होंने तमाम बातों को एक साथ मिला दिया। जैसे कि उन्होंने वेल्थ भी ऐड किया, वेलफेयर भी ऐड कर दिया, उन्होंने स्कैरसिटी भी ऐड कर दी और इन सबको मिलाकर उन्होंने ग्रोथ की बातें करी। तो ये डेफिनेशन काफ़ी फेमस डेफिनेशन हुआ, सुपीरियर डेफिनेशन इसको माना गया और समय के साथ इस डेफिनेशन की जो महत्ता है वो बढ़ती चली गई। और इस तरह से हम लोगों को Economics के चार मेन डेफिनेशंस मिल गए। आपको ये चारों डेफिनेशंस का बेस किसके द्वारा दिया गया और कुछ छोटे-छोटे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो हैं वो जानने थे, याद रखने थे, और इसके साथ डेफिनेशन ऑफ Economics का टॉपिक यहाँ पे ओवर। अब हम आगे चलेंगे, Economics के और भी कैटेगराइजेशंस हैं। नेचर ऑफ Economics की अगर हम बात करें, अगला टॉपिक जो होगा हमारा जिसमें हम बात करेंगे कि Economics का क्या नेचर है। तो नेचर ऑफ Economics को दो तरह से बांटा जाता है, एक है नॉर्मेटिव और एक है पॉजिटिव। तो किसके, किसे कहेंगे पॉजिटिव Economics और किसे कहेंगे हम नॉर्मेटिव Economics, चलिए अब हम इस टॉपिक को डिस्कस करते हैं।
तो अब हम बात करेंगे Economics के, आप कह सकते हो डिफरेंट टाइप भी Economics की स्टडी को और भी अलग-अलग तरीके से नेचर के बेसिस पे डिवाइड किया जाता है, और अब हम लोग उनको ही देखेंगे। यहाँ तक के सारे टॉपिक हम लोग क्लास इलेवेंथ में पढ़ चुके हैं, तो ये हमारे लिए एक तरह का रिपीट था। अब जो चीज़ें हम डिस्कस करेंगे वो आपको थोड़े-थोड़े नए मिलेंगे। So the next topic is nature of Economics. तो Economics का जो नेचर है, जैसा कि मैंने बताया, इनको हम दो कैटेगरी में डिवाइड कर सकते हैं। एक है आपका पॉजिटिव Economics और एक अगला है नॉर्मेटिव Economics. ठीक है, positive Economics and normative Economics. तो Economics का नेचर दो कैटेगरीज में बटा हुआ है। अब बात करें कि पॉजिटिव Economics का क्या मतलब है और नेगेटिव नॉर्मेटिव Economics का क्या मतलब है। तो शुरुआत करते हैं हम पॉजिटिव Economics से, और आपको मैं ब्रीफ कर देती हूँ। लाइक पॉजिटिव Economics में हम बातें करते हैं अबाउट what is. Short में कहें तो जब हम बात करेंगे what is के बारे में, मतलब हम पॉजिटिव Economics में हैं। और नॉर्मेटिव Economics का जो कॉन्सेप्ट है वो है what ought to be. इसका जो कॉन्सेप्ट है वो आपको बतलाता है about what ought to be, मतलब होना क्या चाहिए। ठीक है, बस इतनी सी बात है इन दोनों के कॉन्सेप्ट में जो कि आपको और मुझे समझनी है। Positive Economics is a science. एक एक करके अब बात करते हैं हम लोग। तो सबसे पहले देखें पॉजिटिव Economics में, तो पॉजिटिव Economics एक ऐसा साइंस है जहाँ पे हम क्या बात करते हैं, it is a science which is related to as they are. मतलब क्या हुआ कहने का, तो जो भी सिचुएशंस हैं, जो भी इकोनॉमिक कंडीशंस हैं और जो कंडीशन जैसे हैं, जिस भी स्थिति में है, जिस भी सिचुएशन में है, जब हम इससे रिलेटेड साइंस की बात कर रहे हैं तो हम पॉजिटिव इकोनॉमिक्स की बात कर रहे हैं। आप मतलब समझिएगा, अगर हम एग्जाम्पल के तौर पे कहें तो हमने कहा कि इंडिया में पॉवर्टी है और गरीबी जो है इंडिया में वो हो गई सपोज 25%, मतलब 25% पीपल जो है इंडिया के, that is below poverty line. Suppose that हम लोगों ने ऐसा एक एग्जाम्पल लिया कि poverty in India is below, poverty in India is 25% और पीपल बिलो पॉवर्टी लाइन जो है वो 25% है। तो ये एक करंट सिचुएशन है, ऐसा है। और जब हम इसकी बात कर रहे हैं तो ये एग्जाम्पल हो जाएगा आपके पॉजिटिव इकोनॉमिक्स का, because यहाँ पे हमने बातें करी हैं चीज़ों के बारे में जैसे वो हैं, एज दे आर. ओके, ठीक उसी तरह से अगर मैं नॉर्मेटिव इकोनॉमिक्स में चलूँ, मैं आपको साथ-साथ में एक्सप्लेन करती जाती हूँ सो that कि आपको बातें बेहतर समझ में आए। तो जब हम नॉर्मेटिव इकोनॉमिक्स की बातें करते हैं तो नॉर्मेटिव इकोनॉमिक्स एक ऐसा साइंस है, it is a science, it is a science which is related to, जो कि संबंधित है, किससे संबंधित है, तो what should be, what should be, होना क्या चाहिए। दोनों में बस बेसिक डिफरेंस इतना ही है। पॉजिटिव में बात कर रहे हैं कि जो चीज़ें जैसी हैं, क्या है, जैसी भी है, तो जब तुम इस तरह के कॉन्सेप्ट को समझते, समझते हो तो पॉजिटिव इकोनॉमिक्स में हो। और जब हम बात करते हैं कि क्या होना चाहिए, होना क्या चाहिए, सिचुएशन आखिर आइडियल सिचुएशन होगी क्या, तो जब आप what ought to be की बातें करते हो, अब जब आप बातें करते हो कि सिचुएशन में किस तरह से बदलाव लाया जाए, तो आप नॉर्मेटिव इकोनॉमिक्स में हो, आदर्शवादी, अ, अर्थशास्त्र की बातें कर रहे हो। इसको आदर्शवाद अर्थशास्त्र कहते हैं। जैसे एग्जाम्पल में हमने क्या देखा <clears throat> कि पॉवर्टी 25% है, suppose that this is the concept of positive economics. अगर हम नॉर्मेटिव इकोनॉमिक्स में आते हैं तो क्या गरीबी 25% होनी चाहिए? नहीं होनी चाहिए। इंडिया में पॉवर्टी जो है वो घटनी चाहिए, पॉवर्टी शुड बी रिड्यूस्ड। तो जब हम बात कर रहे हैं कि क्या होना चाहिए, भाई गरीबी घटनी चाहिए, 25% से भी कम होना चाहिए, पॉवर्टी रिमूव्ड हो जानी चाहिए, बिल्कुल हट ही जानी चाहिए, ऐसा होगा तो काफ़ी बेहतर होगा। तो जब आप एक आइडियल सिचुएशन के बारे में स्टडी कर रहे हो, उस तरह के कॉन्सेप्ट को आप एस्पेक्ट के साथ इकोनॉमिक फैक्ट्स को डिस्कस कर रहे हो, तो आप नॉर्मेटिव इकोनॉमिक्स में हो, आप एक आइडियल सिचुएशन की बातें कर रहे हो। और पॉजिटिव मतलब बात कर रहे हैं जो सिचुएशन एक्चुअल में है। So this is all about the nature of economics, दो तरह का, पॉजिटिव एंड नॉर्मेटिव। अब है कि पॉजिटिव इकोनॉमिक्स में जब हम सिचुएशंस वगैरह के बारे में बात करते हैं तो हम यहाँ पर, अ, उसके कॉज, उसके इफ़ेक्ट की बातें नहीं करते, यहाँ पे बस हम सिचुएशन की बातें करते हैं। नॉर्मेटिव में हम बात करने लगते हैं कि जो सिचुएशन है उसका कारण क्या है, उसका प्रभाव क्या है और उसको किस तरह से सुधारा जा सकता है। तो ये आपको बेसिक डिफरेंसेस देखने को मिलते हैं पॉजिटिव एंड नॉर्मेटिव साइंस या इकोनॉमिक्स के केस में। अब इन दोनों में ना डिफरेंसेस हैं, काफ़ी डिफरेंसेस हैं, चूँकि कॉन्सेप्ट ही अलग-अलग है। तो बेसिक जो मतलब है इन दोनों का वो बिल्कुल यही है जो मैंने आपको बताया। तो क्या एक सवाल आता है कि इकोनॉमिक्स पॉजिटिव है या नॉर्मेटिव है? जब हम अर्थशास्त्र की बातें करते हैं तो इज़ that economics positive और नॉर्मेटिव? तो इसका जवाब है कि इकोनॉमिक्स जो है वो बोथ है, ये पॉजिटिव भी है और नॉर्मेटिव भी है। दो, दोनों तरह के कॉन्सेप्ट को इकोनॉमिक्स में इंक्लूड किया जाता है। हम इकोनॉमिक्स के अंदर प्रेजेंट सिचुएशन, करंट सिचुएशन भी डिस्कस करते हैं और जो सिचुएशन होना चाहिए हम वो भी डिस्कस करते हैं। तो नेचर ऑफ इकोनॉमिक्स आपको दोनों तरह का मिलेगा, बोथ मिलेगा, पॉजिटिव भी और नॉर्मेटिव भी। देखो इसके साथ इसको, अ, और भी ज़्यादा लेंदी नहीं करते हुए हम इस कॉन्सेप्ट को यहीं पर फिनिश कर सकते हैं और अब हम लोग अगले टॉपिक की तरफ बढ़ेंगे और नेक्स्ट टॉपिक जो होगा वो हो जाएगा आपका इकोनॉमी। चूँकि माइक्रो एंड मैक्रो इकोनॉमिक्स जो है वो हमने डिस्कस कर लिया है, उसके स्कोप वगैरह को हम लोगों ने फर्स्ट क्लास में ही देखा। तो अब हम बात कर लेते हैं कि, अ, जो इकोनॉमी है उसका क्या मतलब होगा और इकोनॉमी के क्या टाइप हो सकते हैं। तो ये जो टॉपिक होगा इकोनॉमी, इकोनॉमी के टाइप्स, इसको हम सोच रहे हैं नेक्स्ट क्लास में हम लोग कवर करें। आज के क्लास को हम लोग यही कुछ बेसिक जो कॉन्सेप्ट्स हमारे लेफ्ट थे, बचे हुए थे, उसके साथ यहाँ पर फिनिश करते हैं। अगले क्लास में हम लोग, अ, चूँकि माइक्रो और मैक्रो जो है उन दोनों का डिफरेंस भी हम लोगों को जानना था। फर्स्ट क्लास में मैंने आपको ब्रीफ किया है, स्टिल अगर रिक्वायर्ड होगा और भी ज़्यादा पॉइंट्स में उसको बताना तो मैं आपको एक्सप्लेन कर दूंगी। और फिर हम लोग इकोनॉमी का मीनिंग, उसके टाइप्स और economic problems and central problems जैसे जो टॉपिक हैं इनको कवर हमारे नेक्स्ट क्लास में करेंगे। Thank you.